Welcome to Learner Bee, I am Shivani Chauhan. Class eighth English का ये हाफ ईयरली का पेपर है, हम पूरा इसको सॉल्व करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ज़रूर ध्यान से देखिएगा। इसका पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर, जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सबसे पहले देखिए रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आता है, फिर उसके बाद ये हमारी जो पोएम है एंट एंड द क्रिकेट वाली, उससे लिया गया है। और मैंने नोटिस किया है कि बहुत ज़्यादा बार इसी पोएम से क्वेश्चंस आते हैं रिपीटेडली हर साल, तो ये पोएम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर ग्रामर सेक्शन में डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में आपको करने के लिए बोला गया है, करेक्ट वर्ब को फिल करना है, फिर उसके बाद इनकरेक्ट दिए हुए हैं करेक्ट करने हैं। राइटिंग सेक्शन में हम लोगों को बायो स्केच को ड्रॉ करने के लिए बोला गया है हंड्रेड वर्ड्स में कि आपके टीचर हैं उनके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन गिवन है। और एक ये भाई डिस्क्राइब करो अपना विंटर सीजन का हिल स्टेशन का विजिट, ये भी बहुत ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हो जाता है क्योंकि बार बार ये रिपीट आपके एग्जाम में होता है। तो अपने फ्रेंड को आप डिस्क्राइब कर रहे हैं कि विंटर सीजन कैसा गया। फिर लिटरेचर सेक्शन के ये हमारे पास क्वेश्चंस हैं और इसमें ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो हफीज़ कॉन्ट्रैक्टर हैं वो आर्किटेक्चर के फील्ड में कैसे आए। तो सबसे पहले हम लोग यहीं से स्टार्ट करते हैं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। तो Hafeez once had a bet with someone, एक बार उन्होंने किसी से ना शर्त लगा ली। At the architect's office he saw the person's drawing the wrong window detail. After much contemplation, it was inevitable that the drawing was wrong. तो उन्होंने किसी को ड्राइंग बनाते हुए देखा विंडो की और उन्होंने बता दिया कि ये गलत है। फिर एक तरह से बेट लग गई, दूसरे वाला कह रहा था कि नहीं सही है। तो फिर भाई जो हफीज़ कॉन्ट्रैक्टर बोल रहे थे कि विंडो का डिज़ाइन गलत है तो वो गलत ही निकला। Hafeez cousin's husband was inspired and asked him to draw few specific things. अब हफीज़ के जो कज़न थे, हफीज़ की कज़न थी, उनके पति को बड़ा मतलब आश्चर्य हुआ कि हफीज़ ने कैसे ये मतलब पकड़ लिया और उन्होंने हफीज़ से कहा कि भाई ये विंडो की ड्राइंग ज़रा तुम मुझे बना के दिखाओ, या फिर कुछ और चीज़ें उन्होंने उनसे बनवाई। He immediately did it and the drawings were execute. अब भाई बहुत ही अच्छी ड्राइंग्स जो हैं हफीज़ ने बना दी। Impressed by his skills the architect asked Hafiz to drop everything and join the architecture. This is how Hafiz was Hafiz was influenced to become an architect. तो भाई जब जो थे वो पर्सन जो आर्किटेक्ट थे उन्होंने देखा कि हफीज़ इतना अच्छा ड्रॉ कर रहे हैं चीज़ों को, तो उन्होंने हफीज़ से कहा कि भाई जो भी कर रहे हो छोड़ो और आर्किटेक्ट बन जाओ, तुम तो बहुत ही अच्छे आर्किटेक्ट बनोगे। तो ये क्वेश्चन जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है।
Can Velu read Tamil and English? तो नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ तमिल ही पढ़ना जानती थी। जाइंट जो था वो हैप्पी था या फिर सैड था? जाइंट का गार्डन ख़राब हो गया था ना, तो फिर वो हैप्पी था या सैड था? ऑब्वियसली वो सैड था। What effect did the linnet song have over hail and the northern wind? तो हेल जो है वो स्टॉप हो गया और नॉर्दर्न विंड भी जो है उन्होंने भी रोर करना यानी कि दहाड़ना बंद कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, had Bipin Babu really lost his memory and forgot and all about it trip to Ranchi? तो क्या वो अपनी जो रांची की ट्रिप थी उसके बारे में क्या जो है ये बिपिन बाबू सच में सब कुछ भूल गए थे? तो नहीं, ये बात सच नहीं है, उनको उनका एक दोस्त बेवकूफ़ बना रहा था, वो तो रांची कभी गए ही नहीं थे। नेक्स्ट है, what jobs did Hans Wolf and Jim McPherson have when they were soldiers? तो जब वो सोल्जर्स नहीं थे उससे पहले वो लोग क्या काम करते थे? तो हैंस जो है वो चेलो बजाता था ऑर्केस्ट्रा में और जिम जो था वो एक स्कूल टीचर था। नेक्स्ट है, how did the speaker feel after talking to the child on the beach? तो जब ऑथर था उन्होंने बच्चे से बात की तो वो काफ़ी ज़्यादा फ्री उन्होंने महसूस किया, काफ़ी हैप्पीनेस ऑथर ने महसूस की बच्चे से बात करने के बाद। What are the three qualities that played major role in author's climb? तो जो भाई वो है ना माउंट एवरेस्ट वाला जो अपना चैप्टर है उसमें तीन क्वालिटीज़ क्या थी, मेजर क्वालिटीज़ थी क्लाइंब के लिए? तो endurance, persistence and will power. भाई एवरेस्ट की चढ़ाई बहुत मुश्किल है तो उसके लिए बहुत ही तगड़ी will power का होना ज़रूरी है। नेक्स्ट आता है, what about, what was it about Mount Everest that the author found it irresistible? तो इरेजिस्टेबल मतलब जिसको रोका ही ना जा सके, ऐसी क्या चीज़ थी, मतलब माउंट एवरेस्ट के बारे में क्या चीज़ ऑथर को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती थी? It is the highest, the mightiest, its beauty, aloofness etcetera. मतलब वो इतना बड़ा पर्वत है, उसको चढ़ना इतना मुश्किल है, वो इतना खूबसूरत है, ये सारी की सारी चीज़ें ऑथर को बहुत अट्रैक्ट करती थी माउंट एवरेस्ट के बारे में। आगे देखिए, यहाँ पे देखते हैं, आ, सब अब हम देखते हैं इसका राइटिंग सेक्शन। तो राइटिंग सेक्शन में हमने क्या है बायो स्केच देखना है। तो बायो स्केच किस तरीके से बनाया जाता है, आपको ना यहाँ पर कुछ हिंट्स गिवन हैं। ये देखिए, ये ना ये कुछ हिंट्स हैं। इन हिंट्स की हेल्प से, जैसे कि भाई एक टीचर हैं, आपके फेवरेट टीचर हैं, पच्चीस साल के हैं और गोरे हैं, हीरो जैसे लगते हैं, इंग्लिश पढ़ाते हैं, बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल्स दे करके, बहुत ही क्लास में उनके पढ़ना मज़े आता है, बच्चों से वो बहुत प्यार करते हैं, काइंड हैं, काफ़ी पेशेंट हैं और काफ़ी स्माइल करते हैं हमेशा पढ़ाते हुए। तो इस तरीके से देखो आप लोग लिख सकते हैं।
Mister Prashant Kumar is my favourite teacher. He is 25 years old and teaches us English. He has a hero-like appearance and a fair complexion. His engaging smile and warm demeanor create an inviting atmosphere in his classroom. मतलब वो हीरो जैसे दिखाई पड़ते हैं, इंग्लिश पढ़ाते हैं हमें, हमेशा उनके फेस पे स्माइल रहती है और उनका जो ड्रेसिंग सेंस है वो भी बड़ा अच्छा है और वो इतना प्यारा सा माहौल क्लास में बना करके रखते हैं कि क्लास में मज़ा आता है। Children hold a special place in his heart and he devotes himself to nurturing their language skills with utmost patience and kindness. मतलब बच्चों से वो बहुत प्यार करते हैं, हमेशा बहुत ही प्यार से बच्चों से बात करते हैं। वो काफ़ी पैशनेट हैं about imparting knowledge and inspiring his students to excel in English. मतलब वो चाहते, हमेशा चाहते हैं कि बच्चे हमेशा इंग्लिश में काफ़ी अच्छा करें, इंग्लिश अच्छे से पढ़ें। His dedication to education and genuine care for each child make him a beloved figure in the school community. तो वो हर बच्चे पर बहुत ध्यान देते हैं, बहुत ही प्यार से बात करते हैं, इसलिए सब बच्चे उनको भी बहुत पसंद करते हैं। Through his teaching he leaves a lasting impact on young mind, fostering a love for learning and language. तो भाई बच्चे इतने ज़्यादा उनसे इंस्पायर्ड हैं कि बच्चों पे काफ़ी अच्छा उनका इम्पैक्ट पड़ता है और बच्चों का भी पढ़ने में मन लगता है। अब आते हैं हम ग्रामर सेक्शन पे। You said he is a very good athlete, तो इसको हम इनडायरेक्ट में करेंगे। You said that he was a good athlete. I said I have finished my work. You said that you had finished your work. अब वर्ब फॉर्म में तो देखो she dash up by her aunt, तो शी, तो यहाँ पे ब्रिंग है ना, तो इस पे आना चाहिए she was brought up. You will be invited to the feast, तुमको दावत में न्योता दिया जाएगा। अब देखिए next, they were alarmed at the report of the gun, तो अलार्म का होता है अलार्म्ड। ये अब, अ, जो है इनकरेक्ट वर्ड्स हैं उनको करेक्ट करके लिखना है। Haemophilia are is one of the, तो आर की जगह आप लिखेंगे इज। सेक्स लिंक्ड डिजीजेस की जगह आप लिखेंगे disease. Only males, this is because of the disorders नहीं होगा, डिसऑर्डर आएगा। कॉज्ड विद अ डिफेक्टिव, तो कॉज्ड विद की जगह बाय आएगा यहाँ पर। Caused with a defective gene of the X chromosome, तो विद नहीं आएगा, यहाँ पर बाय आएगा। As the result, as the result नहीं होता है, as a result, as a result blood does not clot and there is a. तो इस तरीके से ये जो हैं जो गलत थे ना उनको हम लोगों ने करा है करेक्ट। तो गलत वाले मार्क कर दिए और उसकी जगह जो करेक्शन में आना था वो मैंने लिख दिया है। अब देखिए यहाँ पर जो आपके बुक की पोयम है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। Him shelter from rain and a mouthful of grain, he wished only borrow, he would repay tomorrow. तो ये किसकी क्रिकेट की बात कर रहा है, करी जा रही है कि उसको क्या चाहिए, बस एक छुपने की जगह चाहिए रेन से, उसको थोड़ा सा खाने के लिए जो है खाना चाहिए, ग्रेन चाहिए, और वो जो है उधार ले लेगा और वो उसको कल को वापस कर देगा। तो if not he must die of starvation and sorrow, अगर उसको खाना नहीं मिला तो फिर वही वो भूखा मर जाएगा, ऐसा क्रिकेट बोल रहा है। तो ये पोएम जो है वो कौन सी है, the ant and the cricket की ये पोएम है। From whom did he hope to borrow, तो वो किससे होप कर रहा है, ग्रास हॉपर जो है कि उसको उधार मिल जाएगा एंट से। अब हमें क्या करना है, give the opposite of the word borrow. Borrow शब्द का ऑपोजिट होता है लेंट या फिर गिव। आ, ये अब हमारा क्या है, सबसे पहले जो आता है रीडिंग सेक्शन, वो अब हम देख रहे हैं क्योंकि ये सबके एग्जाम में अलग अलग आता है ना, इसलिए हम लास्ट में देख रहे हैं। देखो रीडिंग सेक्शन में हम लोग को क्या करना होता है, सबसे पहले ना हमें क्वेश्चंस देख लेने होते हैं कि क्वेश्चंस कौन-कौन से पूछे गए हैं। उसके बाद हम लोग पैराग्राफ पर जाते हैं ताकि हम लोग बहुत ही फटाफट सॉल्व कर सकें। तो मैंने यहाँ पर सॉल्व कर रखा है already. James Cook chief desire was to, तो इसमें चीज़ डिज़ायर चीफ होना चाहिए, यहाँ पर थोड़ी बहुत ना स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं इसमें। तो उनकी जो सबसे ज़्यादा बड़ी डिज़ायर थी वो थी I had ambitions not only to go farther than any man had been before but as far as it was possible for a man to go. यानी कि वो जो पर्सन है वो कह रहा है कि मैं जाना चाहता हूँ, मेरा एम्बिशन है या फिर मेरा लक्ष्य है कि मैं बहुत दूर जाना चाहता हूँ, इतना नहीं कि कोई इंसान जितना जा सका हो, बल्कि जहाँ तक जाया जा सकता है ना वहाँ तक मैं जाना चाहता हूँ। Wrote James Cook the explorer who added Australia and New Zealand to the British Empire. यानी कि जो ये जेम्स कुक था इसी ने ही न्यूजीलैंड को और ऑस्ट्रेलिया को ब्रिटिश एम्पायर के नक्शे में जोड़ा था, यानी कि इसी ने वहाँ पर जाकर एक तरह से कब्जा किया था। इसका James Cook was the father of Antarctic exploration. तो भाई ये हमें एक जीके की इन्फॉर्मेशन मिलती है कि भाई जेम्स कुक जो है उसको हम लोग कहते हैं फादर ऑफ एंटार्क्टिक एक्सप्लोरेशन। ये पैदा हुआ था Martin Village Cleveland on October 28 1728। तो हमें जेम्स कुक की डिज़ायर क्या थी, ट्रैवल लॉन्ग एंड फार, वो बहुत ही दूर दूर तक जाना चाहता था। कुक कहाँ पर इंटरेस्टेड था तो ये देखते हैं, पैदा हुआ था वो यहाँ पर। One day the lad made up his mind, मतलब बच्चे ने अपना दिमाग बना लिया। He too was going to sea in order to visit glamorous land, वो दूर दूर तक खूबसूरत जगह देना चाहता है। At the age of 27, जब वो 27 साल का हुआ, Cook has rising to be the proud projection of first mate. The first service Cook show was in Canada where he was employed in the dangerous task of serving the Saint Lawrence. तो सबसे पहले कहाँ गया वो, कनाडा गया, और किसको सर्व किया उसने, जेम्स लॉरेंस को किया।
तो कैसे ट्रैवल कर रहा था उस समय? तो देखो बोट से ही ट्रैवल किया जाता था। जेम्स कुक जो था 1755 में उसने सेंट लॉरेंस को सर्व किया था। सर जोसेफ बैंक्स, अब देखो आगे देखते हैं। When the cook 25 अगस्त 1768 को वो एक कंपनी के साथ गया। कंपनी मतलब लोगों का ग्रुप था 83 लोगों का, और उसमें साइंटिस्ट सर जोसेफ बैंक्स भी थे। तो साइंटिस्ट जोसेफ बैंक्स, तो जोसेफ बैंक कौन थे? एक साइंटिस्ट थे। नेक्स्ट है कुक ने क्या डिस्कवर किया? तो देखो यहाँ पर न्यूजीलैंड जो है वो क्वेस्ट था उसका, जो जा रहा था उसने न्यूजीलैंड को डिस्कवर किया। और यहाँ पे ऊपर ही आता है ना कि ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड को उसने जो है ऐड किया था ब्रिटिश एम्पायर में। नेक्स्ट है Endeavour was the name of, तो यहाँ पर जो एंडिएवर था ना वो शिप का नाम था। देखा set sail in the Endeavour, यहाँ है ना set sail in the Endeavour, sailing करी यानी कि शिप से क्या हुआ, एंडिएवर शिप से। The word surveyed, सर्वे करने का जो शब्द होता है वो होता है मैप एरिया, मतलब किसी एरिया के बारे में बताना, किसी एरिया के बारे में पता लगाना, उसको हम लोग बोलते हैं सर्वे करना। तो ये हो गया पूरा का पूरा हमारा पेपर। हमने बैक से स्टार्ट किया सेक्शन डी से। वीडियो पसंद आया है तो like share and subscribe. Thank you.